हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हिंदी मीडियम की इस number one channel SHUBHAM CLASSES में। जैसा कि आप लोग की डिमांड थे सर बहुविकल्पी के बाद आप अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को जरूर बताइएगा, तो बिल्कुल बच्चा आज का जो क्लास है वो बिल्कुल स्पेशली आप लोगों के लिए है। आज हम दो मार्क्स वाले अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को लेकर आए हैं। अगर अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखें तो आज की जो हमारी टॉपिक है वो फिजिकल Chemistry. फिजिकल Chemistry के जितने चार टॉपिकों को हमने डिस्कस किया, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन-कौन से, ठोस अवस्था, विलयन, वैद्युत रसायन, रासायनिक बलगतिकी। इनसे जो भी आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट अति लघु उत्तरीय प्रश्न बनते हैं वो सभी प्रश्नों को हम लेकर आए हैं। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज आप कॉपी निकाल लीजिए, नोट्स बनाते चलिएगा। अगर मेरे साथ साथ आप नहीं लिख पा रहे तो आप क्या करिए, स्क्रीनशॉट खींचकर इसके जरूर आप मार्क्स बना के लिखिए बेटा, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसा कि हम बात करें फिजिकल Chemistry के अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, तो आप पाएँगे अभी तक हम लोगों ने पांच मार्क्स बहुविकल्पी, न्यूमेरिकल्स और रासायनिक समीकरण और अति लघु के बारे में डिस्कस कर लेंगे, तो सिर्फ एक ही बचेगा क्या, लघु उत्तरीय प्रश्न। जल्दी जल्दी कॉपी करिए। देखिए जैसा कि हम बात कर रहे थे, सबसे फर्स्ट चैप्टर हमारी ठोस अवस्था, जिसको इंग्लिश में कहते हैं सॉलिड स्टेट। अगर हम ठोस अवस्था को ध्यान दें तो सबसे पहला ही है क्या, कांच को अतिशीतित द्रव क्यों माना जाता है। सबसे पहला क्वेश्चन है, आप बोर्ड पे देखिए हमने लिख रखा है, आप इसको कॉपी करिए। क्या कांच को अतिशीतित द्रव क्यों माना जाता है? तो जैसा कि हम जानते हैं कि कांच सामान्यतः ठोस से मिलकर बना होता है, तो कांच को अतिशीतित द्रव इसलिए माना जाता है क्योंकि यह ठोस होते हैं और द्रव के कुछ गुण प्रदर्शित करते हैं। मतलब ठोस होने के साथ-साथ इसमें द्रव के भी गुणधर्म पाए जाते हैं। द्रवों के समान इसमें प्रवाहित होने का गुण होता है। इसका यह गुण पुरानी इमारतों के कांच में देखा जा सकता है। जैसे जो तली पर कुछ मोटा होता है यह केवल तभी संभव होता है जब यह अत्यंत मंद गति से द्रव के समान प्रवाहित हो। जैसा कि आप देखेंगे कि अगर हमने अपने खिड़कियों में दरवाजे शीशे के लगवाए हैं तो लगभग 20 साल 30 साल बाद देखते हैं कि जो शीशे की मोटाई थी वो ऊपर पतली और नीचे मोटी होती जाती है। इसका कारण यह है, यह उष्मा पाकर अति मंद गति से यह क्या हो रहा है, द्रव अवस्था में बदल रहा है। इसलिए बच्चा कांच को अतिशीतित द्रव कहते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू, क्रिस्टली ठोस क्या है? तो वे ठोस जिनमें घटक कणों की दीर्घ परास व्यवस्था होती है उन्हीं को क्रिस्टली ठोस कहते हैं। अगर उदाहरण की बात करें तो चांदी, तांबा, सोडियम क्लोराइड, ये सभी तुम्हारे किसमें आते हैं? ठोस पदार्थ में। तो बच्चा कॉपी करिए इसको, जल्दी जल्दी कॉपी करेंगे तो जल्दी जल्दी होगा और हम लोग और जल्दी जल्दी आगे चलेंगे, ठीक है। हो गया तो यस सर में आंसर दीजिए। बहुत अच्छे, बहुत ध्यान से करिए बेटा।
चलिए हम आगे बढ़े ना। ये हम मान के चलते ये दोनों क्वेश्चन आप कर चुके हैं। कांच को अतिस्थिति द्रव क्यों माना जाता है और साथ ही साथ क्रिस्टलीकृत ठोस क्या है, तो ये दोनों हो गए आपके। नेक्स्ट, अक्रिस्टली ठोस को परिभाषित कीजिए। देखिए बच्चा, क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन है आपका, अक्रिस्टली ठोस को परिभाषित कीजिए। तो एक ठोस अक्रिस्टली ठोस कहलाता है जब इसके अवयवी कणों के लघु परास व्यवस्था होती है। फंडा, फंडा क्या कहता है कि जब लघु परास की व्यवस्था होती है तभी उसको अक्रिस्टली ठोस कहते हैं। हम लोगों ने याद रखा था ठोस दो प्रकार के होते हैं, या तो क्रिस्टली ठोस होते हैं और या तो अक्रिस्टली ठोस होते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, आणविक ठोस से आप क्या समझते हैं? तो जिन ठोसों के क्रिस्टल जालक सरल विविध अणुओं से बने होते हैं वे ही कहलाते हैं क्या? आणविक ठोस। उदाहरण के लिए याद रखिएगा आयोडीन, सल्फर और सफेद फास्फोरस, ये सामान्यतः कहलाते हैं क्या? आणविक ठोस। हम लोग ठोस याद रखें, क्रिस्टली ठोस, अक्रिस्टली ठोस, आणविक ठोस। तो उसी तरह हमसे पूछा गया क्या आणविक ठोस क्या है, तो आणविक ठोस जिन ठोसों के क्रिस्टल जालक सरल विविध अणुओं से बने होते हैं उन्हीं को कहते हैं क्या? आणविक ठोस। इसके बाद पाया गया आयनिक ठोस। याद करिए आयनिक ठोस, जिन ठोसों के क्रिस्टल जालक धनायन और ऋणायनों से बने होते हैं, पॉजिटिव और निगेटिव, वही कहलाते हैं क्या हमारे आयनिक ठोस। जैसे सोडियम क्लोराइड, तो सोडियम Na धनात्मक, Cl ऋणायन, धातु सल्फाइड। तो ऐसे यौगिक जो मुख्यतः प्लस माइनस वाले हो, धनायन और ऋणायन, ऐसे यौगिक को ही कहते हैं क्या? आयनिक ठोस। ओके बच्चा, क्लियर हो गया? यहां तक कोई डाउट्स है तो बताओ। हो गया?
आगे बढ़ा जाए, पाँच तक क्लियर हो गया, आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, आयनिक ठोस गलित अवस्था में विद्युत चालक होते हैं। क्वेश्चन बना, आयनिक ठोस गलित अवस्था में विद्युत चालक होते हैं परंतु ठोस अवस्था में नहीं होते। ये बात हुई थी। जैसे अगर नमक है तो नमक जब तक खड़ा होता है तब उसमें विद्युत की धारा प्रवाहित नहीं हो सकती, लेकिन जैसे ही वो क्या होता है, उसमें क्या कर दे, मिला दे, पानी मिला दे, तो उसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती है। तो गलित अवस्था में आयनिक ठोस वियोजित होकर मुक्त आयन देते हैं तथा विद्युत चालन करते हैं। ठोस अवस्था में जो आयन गति करने के लिए मुक्त नहीं होते, अतः ठोस अवस्था में विद्युत चालन नहीं करते। ये बात मेरे बच्चे बहुत अच्छे से जानते कि अगर हम बात करेंगे गलित अवस्था में, तो गलित अवस्था में आयनिक यौगिक वियोजित होकर मुक्त आयन देते हैं और विद्युत का चालन करते हैं। ठोस अवस्था में आयन गति करने के लिए मुक्त नहीं होते, अतः ये ठोस अवस्था में विद्युत चालन नहीं करते। कोई दिक्कत यहां तक, कोई डाउट? ठीक, आगे धात्विक ठोस को स्पष्ट कीजिए। जो ठोस धातुओं के गुण प्रकट करते हैं धात्विक ठोस कहलाते हैं, जैसे सोना, चांदी, तांबा आदि। ये सभी क्या होते हैं? धात्विक ठोस कहलाते हैं। ठीक है, यहां तक कोई दिक्कत? फिर क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन नंबर आठ, सहसंयोजक ठोस से क्या अभिप्राय है? जिन ठोसों के क्रिस्टल जालक परमाणुओं से बने होते हैं वे सहसंयोजक ठोस कहलाते हैं, जैसे हीरा, ग्रेफाइट, सिलिकॉन आदि। बताइए यहां तक कोई दिक्कत? ठोस अवस्था से ठोस क्या होते हैं, आयनिक ठोस क्या होते हैं, आणविक ठोस क्या होते हैं, क्रिस्टली ठोस क्या होते हैं, अक्रिस्टली ठोस क्या होते हैं, उसके साथ सहसंयोजक ठोस क्या होते हैं, इससे संबंधित क्वेश्चन आते हैं और इससे संबंधित क्वेश्चन को हम आपके बोर्ड पे लिखे हैं, आप इसको कॉपी कर लीजिए। अगर कोई डाउट्स है तो मुझे बताइए। चला जाए आगे। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ, संकुलन दक्षता, देखिए बेटा इससे क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। संकुलन दक्षता, संकुलन दक्षता को परिभाषित कीजिए। दक्षता को ही क्षमता के नाम से जाना जाता है कि क्रिस्टल में उपलब्ध कुल स्थान का परमाणुओं द्वारा घेरा हुआ अंश क्या कहलाता है? संकुलन दक्षता। यह प्राय प्रशीतक में व्यक्त किया जाता है। यदि किसी क्रिस्टल संरचना की एकक कोष्ठिका में उपस्थित परमाणुओं द्वारा कोष्ठिका का घेरा नहीं हुआ है तो आयतन भी और एकक कोष्ठिका का कुल आयतन भी शेल हो जाता है। अतः संकुलन दक्षता का एक छोटा सा फॉर्मूला है, इसको मेरे बच्चों याद कर लो। उसके साथ साथ लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर ठोस अवस्था का, इस तरह 10-10 क्वेश्चन छोटा छोटा याद करेंगे तो तुरंत दिमाग में बैठ जाएगा और आप बिल्कुल मत कहीं जाइए, बस वीडियो को देखिए और तुरंत याद कर लीजिए। तो क्या है, क्रिस्टलों में कौन सा बिंदु दोष संबंधित ठोस के घनत्व को परिवर्तित नहीं करता, तो कौन? फ्रैंकल दोष। इस तरह 10 क्वेश्चन हम लोग के तैयार हो गए क्या ठोस अवस्था के। हम ये बात नहीं कहते कि आप इकट्ठा याद करिए, अगर थोड़ा थोड़ा भी याद किया जाए तो सभी चीजों को आसानी से याद कर सकते हैं। चलिए कॉपी करिए, आगे चले, आइए। अब हम लोग बात करेंगे चैप्टर नंबर टू के। चैप्टर नंबर टू हमारा कहता है विलयन। अगर चैप्टर टू के अति लघु को देखा जाए तो चैप्टर टू हमारा सबसे पहला ही है क्या, विलयन का ये पॉपुलर क्वेश्चन कि जब पांच दशमलव आठ पांच ग्राम सोडियम क्लोराइड 200 ml जल में घुला है तब विलयन की क्या बताइए मोलरता। तो विलयन की मोलरता का फॉर्मूला हो गया NaCl के मोलों की संख्या बटे विलयन का आयतन, या मोलों की संख्या हम लोग जानते हैं, विलेय का भार बटे विलेय का यौगिक का अणुभार। तो NaCl का भार मतलब NaCl का अणुभार। अब NaCl का अणुभार आप इसके इससे निकाल सकते हैं। इसका होता है 23 और इसका होता है पैंतीस दशमलव पांच, दोनों को जोड़ दीजिए तो अट्ठावन दशमलव क्या हो गया पांच। अब NaCl का भार हो गया पांच दशमलव आठ पांच। बताइए क्वेश्चन लिख लिया, आगे बढ़े। देखिए बेटा, अगर हम बात करें NaCl का भार ऊपर था पांच दशमलव आठ पांच, अणुभार निकाला हम लोगों ने अट्ठावन दशमलव पांच, विलयन का आयतन दो सौ बटा एक हजार, क्योंकि हमें चाहिए लीटर में, अगर लीटर में नहीं चाहिए तो एक हजार से गुणा भी कर देते। तो हमने पाया यहां NaCl की मोलरता क्या पांच दशमलव आठ पांच बटे अट्ठावन दशमलव पांच बटे जीरो दशमलव दो जीरो, गुणा भाग करने पर आंसर आया क्या जीरो दशमलव पांच मोल प्रति लीटर। क्या मतलब कि जब पांच दशमलव आठ पांच NaCl का भार विलयन दो सौ एम एल में घुला हो तो उसकी मोलरता की मात्रा जीरो दशमलव पांच मोल प्रति लीटर होगी। क्लियर? तो आप ये बोलिए यस सर क्लियर, ओके, समझ में आया बच्चा?
चलिए, सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाने वाला है परासरण तथा विसरण, इसीलिए हम दोनों को एक साथ लेके आ गए कि मेरे बच्चे परेशान ना हो कि क्या मतलब होता है परासरण और विसरण में। अगर हम बात करें परासरण की तो हमने पाया क्या, परासरण में अर्ध पारगम्य झिल्ली, जिसको एसपीएम कहते हैं इंग्लिश में, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन का होना अनिवार्य है। विसरण बिल्कुल एक में है एक में नहीं है। हम लोग अंतर ऐसे ही याद करते हैं ना, अंतर का मतलब क्या होता है, एक में होता है और दूसरे में नहीं होता है। तो इसमें क्या पाया कि विसरण में उस झिल्ली का होना आवश्यक नहीं है। परासरण में विलायक के कण केवल एक दिशा में विसरित होते हैं, ठीक है, मतलब इसीलिए कहा जाता है ये एक दैशिक होते हैं, एक दैशिक जो सिर्फ एक ही दिशा में जाए। और विसरण में विलेय तथा विलायक दोनों के कण प्रत्येक दिशा में विसरित होते हैं, मतलब किसी एक दिशा में बात नहीं होती, वो चारों दिशाओं में विसरित हो जाते हैं, ठीक है। तीसरा, परासरण में विलायक के कण कम सांद्र विलयन से अधिक सांद्र विलयन में जाते। ध्यान दीजिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है पॉइंट। क्वेश्चन यही बनता है कि परासरण में क्या होता है, तो परासरण में विलायक के कण एक दिशा से दूसरी दिशा में जाते हैं, तो किस दिशा से? कम सांद्र विलयन से अधिक सांद्र विलयन की ओर जाते। विसरण में जो विलेय के कण होते हैं उल्टा, अधिक सांद्र विलयन से कम सांद्र विलयन की ओर जाते। देखिए उल्टा है, परासरण में कम से अधिक की ओर और यहां अधिक से कम की ओर, यही मेन अंतर है विसरण और परासरण में। एक बार कॉपी कर लीजिए, कॉपी कर लीजिए, फिर बताइए मुझे।
हो गया बच्चा, बहुत ध्यान से कर लीजिए तो फिर आगे चले हम। बहुत ध्यान से विसरण परासरण में अंतर लिख लीजिए। चलिए देख लीजिए बेटा तीसरा चौथा पॉइंट, परासरण में विलायक के कण साम, कम सांद्रता से अधिक की ओर जा रहे थे, विसरण में अधिक सांद्रता से कम की ओर। और लास्ट पॉइंट है, परासरण की क्रिया केवल अवस्था में होती है। किस अवस्था में? द्रव की अवस्था में, मतलब ठोस और गैस में परासरण नहीं होता। याद हो गया? परासरण किसमें होता है? सिर्फ द्रव में, ठोस और गैस में नहीं होता। लेकिन विसरण तीनों में होता है, ठोस में भी, द्रव में भी और गैस में भी। चलिए उम्मीद करते हैं ये आप कर लेंगे। एक क्वेश्चन और आ रहा है आपके सामने, ये ज्यादातर क्वेश्चन पूछा जाता है, समपरासरी विलयन किसे कहते हैं? देखिए परासरण परासरण आ रहा है तो ये क्वेश्चन भी आता है कि समपरासरी विलयन किसे कहते हैं। तो ऐसे विलयन जिनके परासरण दाब समान तापमान पे समान होते हैं उन्हें समपरासरी विलयन कहते हैं। दो समपरासरी विलयनों को जब अर्ध पारगम्य झिल्ली के द्वारा पृथक कर नहीं किया जा सकता, तो ऐसे विलयन कहलाते हैं तुम्हारे क्या? समपरासरणी। बताइए, क्वेश्चन था ना, समपरासरणी किसे कहते हैं? तो इसे ही कहते हैं। और कोई? हो गया? आइए देखिए बेटा क्वेश्चन नंबर अठारह, क्वेश्चन बहुत कॉमन है, ये 2016 में आपका पूछा भी गया है। क्या जीरो दशमलव एक ग्लूकोज तथा जीरो दशमलव एक एम सोडियम क्लोराइड विलयन में किसका परासरण दाब अधिक होगा और क्यों? ये अति लघु के साथ साथ बहुविकल्पी क्वेश्चन में भी दे दिया जाता है। ऊपर आता है किसका परासरण दाब अधिक होगा, या ऊपर क्वेश्चन बनता है किसका परासरण दाब कम होगा। चार पांच ऑप्शन दे देते हैं, तो उन्हीं ऑप्शन के बेस पे यहां पे क्वेश्चन है कि जीरो दशमलव एक एम सोडियम क्लोराइड बोले तो NaCl का जलीय विलयन अधिक परासरण दाब प्रदर्शित करेगा क्योंकि यह आयनन पर Na plus और Cl minus मतलब लगभग दो आयन देता है, आयनों पर निर्भर होता है बेटा, जबकि ग्लूकोज का आयनन नहीं होता। अतः परासरण दाब अणुसंख्य गुणधर्म का उदाहरण है। इसी गुणधर्म किस, किस बात पर निर्भर होती है? आयनों की संख्या पे। जैसे एक छोटा सा फंडा बता रहे हैं मेरे बच्चों, आप लिख लो क्या है, अणुसंख्य गुणधर्म इज प्रोपोर्शनल अणुओं की संख्या, मतलब इन गुणों में आयनों के अणुओं की संख्या का व्यवहार क्या होता है? समान होता है। इसीलिए आपसे कहा गया कि अणुसंख्य गुणधर्म को अणुओं की संख्या को बताइए, हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिलोम परासरण से आप क्या समझते हैं? बेटा इस चित्र को ध्यान से बनाइएगा, ये चित्र ही बहुत इंपॉर्टेंट है प्रतिलोम परासरण के लिए। आप देखेंगे ये कई बार एग्जाम में पूछ चुका है, अभी करंटली 2020 में भी पूछा गया था प्रतिलोम परासरण। तो यह विलयन पर उसके परासरण दाब से अधिक दाब प्रयुक्त करे तो अर्ध पारगम्य झिल्ली के माध्यम से विलयन से विलायक का प्रवाह शुद्ध विलायक की ओर होने लगता है। इस प्रक्रिया को ही कहते हैं क्या? प्रतिलोम परासरण। अब क्वेश्चन होता है सर इसका प्रयोग कहां करते? तो नोट में याद कर लीजिए बेटा कि इसका प्रयोग समुद्री जल एवं कठोर जल को शुद्ध करने में किया जाता है, क्योंकि आप जानते हैं कि हमारी पृथ्वी पर पीने योग्य जल की मात्रा बहुत कम है। वैसे जल देखा जाए तो 75% जल है, लेकिन आज भी हम लोग जल के लिए हाहाकार मचाएं क्योंकि पीने योग्य पानी नहीं है। तो उन्हीं पानी को शुद्ध करने के लिए हम इस प्रक्रिया का प्रयोग करते हैं। इस चित्र को बना लीजिए बेटा, चित्र को बनाइए जल्दी। पिस्टन, दाब परासरण, लवणी जल से शुद्ध जल, बीच में एसपीएम जिसे अर्ध पारगम्य झिल्ली के नाम से जानते हैं, semi permeable membrane. Fast fast.
हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रतिलोम परासरण के लिए आवश्यक दाब बहुत अधिक होता है, इसके लिए सेलुलोज एसीटेट की बनी झिल्लियों का उपयोग करते हैं। देखिए क्वेश्चन होता है ना कि प्रतिलोम परासरण में करते क्या है, तो प्रतिलोम परासरण के लिए आवश्यक दाब बहुत अधिक होता है, इसके लिए सेलुलोज एसीटेट की बनी झिल्लियों का उपयोग किया जाता है। ये झिल्लियाँ जल के लिए पारगम्य होती है, परंतु समुद्री जल में उपस्थित अशुद्धियों एवं आयनों के लिए अपारगम्य होती है। आजकल बहुत से देश अपनी शुद्ध पेयजल की आवश्यकता के लिए विलवणीकरण संयंत्रों में इस प्रकार की झिल्लियों का उपयोग करते हैं। जैसा कि आपको बताया कि हमारे तीन भाग पर यही जल है, इसलिए इनका प्रयोग किया जाता है। चलिए अब हम बात करेंगे अपने चैप्टर नंबर थ्री, क्या वैद्युत रसायन। अगर वैद्युत रसायन की बात करेंगे तो सबसे पहला ये रेडॉक्स विभव। जब सेल में ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रिया होती है तो धातु और विलयन के मध्य स्थापित विभवांतर रेडॉक्स विभव कहलाता है। जैसे ये ऑक्सीकरण है, यहाँ पे एन इलेक्ट्रॉन की क्रिया हुई, ये रेडॉक्स अभिक्रिया अपचायक हो गई। यदि इस प्रकार के सेल का विभव ई हो और ऑक्सीकारक की सांद्रता OX हो, तब अपचायक की सांद्रता ही रेडॉक्स 25 डिग्री सेल्सियस पे संबंध होगा। और बताइए किसी को डाउट है?
हो गया बच्चा? चलिए आगे देख लीजिए, फॉर्मूला उतारिए। इस सेल का विभव ई हो तो ऑक्सीकरण की सांद्रता OX और अपचायक की सांद्रता रेड है, तब संबंध क्या होगा? E बराबर E naught plus zero point zero five nine one by N log ten O X by red, जहां ई नॉट रेडॉक्स विभव है और एन ऑक्सीकारक OX द्वारा ग्रहण किए गए इलेक्ट्रॉनों की संख्या है, जिन्हें ऑक्सीकरण ग्रहण करने करके अपने संगत अपचायन में क्या करते, बदल देते। चलिए आगे, निम्नलिखित अभिक्रिया की सहायता से कॉपर, सोडियम, मैग्नीशियम और सिल्वर को विद्युत रासायनिक श्रेणी के घटते क्रम में बदलिए। तो देखिए बेटा, जैसा कि विभव का मान दिया हुआ है तो ये है इसका घटता हुआ क्रम। तो सबसे कम सोडियम, सबसे ज्यादा सिल्वर। किसी सेल के विद्युत वाहक बल से आप क्या समझते हैं? किसी सेल के इलेक्ट्रोड के इलेक्ट्रोड विभव को वह अंतर जो सेल से परिपथ में कोई विद्युत धारा प्रवाहित नहीं बहती, वही सेल का क्या कहलाता है? विद्युत वाहक बल। बताइए क्या यहां तक क्लियर है? क्वेश्चन था ना, विद्युत वाहक बल क्या है? आगे आगे नेक्स्ट, कॉपर सल्फेट के विलयन में लोहे की कील डालने पर क्या होगा? कॉपर सल्फेट के विलयन में लोहे की कील डालने पर लोहे के कील ऊपर कॉपर की परत चढ़ जाएगी, क्योंकि कॉपर की सक्रियता लोहे से क्या होती है, कम होती है, मतलब वहां वो विस्थापित हो जाएगा। जिंक तथा तांबे में से एक अम्लों से हाइड्रोजन गैस विस्थापित होगी, किससे? जाहिर सी बात है जो ज्यादा सक्रिय होगा। जिंक ज्यादा सक्रिय है, कॉपर कम सक्रिय है। तो वैद्युत रासायनिक श्रेणी में जिंक हाइड्रोजन से ऊपर तथा तांबा हाइड्रोजन से नीचे है, जिसके कारण जिंक हाइड्रोजन से अधिक अपचायक है और तांबा कम अपचायक है, इसलिए जिंक अम्लों से हाइड्रोजन करके विस्थापित करेगी। फिर कहा गया कि विद्युत रासायनिक श्रेणी में एल्युमिनियम हाइड्रोजन से ऊपर है, किंतु वह वायु और जल के लिए स्थायी है, क्यों? तो विद्युत रासायनिक श्रेणी में एल्युमिनियम हाइड्रोजन से ऊपर है, किंतु यह वायु और जल से स्थायी होता है क्योंकि गर्म जल या जलवायु के साथ उच्च ताप पर क्रिया करता है और साधारण ताप पर जल के साथ यह पूरी तरह तीव्र क्रिया न करके मंद क्रिया करता है। इसलिए लवण विलयनों से धातुओं के विस्थापन की व्याख्या करिए। तो कम इलेक्ट्रोड विभव वाली धातु अधिक इलेक्ट्रोड वाली धातु को उसके लवण के विलयन से प्रतिस्थापित कर देती है। विद्युत रासायनिक श्रेणी में नीचे की ओर चलने पर इलेक्ट्रोड विभव कम हो जाता है, क्योंकि विद्युत रासायनिक श्रेणी में जिंक और आयरन हमेशा कॉपर से क्या होते, ऊपर स्थित होते हैं। जल्दी कॉपी करिए बच्चा। हो गया। देखिए बेटा, कम इलेक्ट्रोड विभव वाली धातु अधिक इलेक्ट्रोड विभव वाली धातु को उसके लवण के विलयन से विस्थापित करती है, क्योंकि विद्युत रासायनिक श्रेणी में नीचे की ओर चलने पर इलेक्ट्रोड विभव कम हो जाता है, क्योंकि विद्युत रासायनिक श्रेणी में जिंक तथा आयरन धातु कॉपर से ऊपर स्थित होती है, इनका इलेक्ट्रोड विभव कॉपर से कम हो जाता है, कॉपर को उसके लवण विलयन कॉपर सल्फेट से विस्थापित कर देती है, जबकि प्लेटिनम और सिल्वर का जो स्थान है वह अधिक नहीं होता, इसी कारण कॉपर को इसके लवण विलयन से विस्थापित हो जाती है। चलिए ये देखिए इंपॉर्टेंट है, कोलराउश का नियम पूछा जाता है।
कोलराउश का नियम कई बार पूछा है, तो इस नियम के अनुसार किसी विद्युत अपघट, ये क्वेश्चन पूजा ने भी पूछा था, अपघट की अनंत तनुता पर चालकता इसके धनायनों तथा ऋणायनों की मोलर चालकताओं के योग के बराबर होती है। यदि प्रत्येक चालकता पद को विद्युत अपघट्य सूत्र में व्यवस्थित किया जाए तो उनका गुणक ये होगा। उसके बाद मोलर चालकता तथा तुल्यांक चालकता में क्या संबंध है, तो मोलर चालकता तथा तुल्यांक चालकता में निम्नलिखित संबंध है। फॉर्मूला नोट कर लीजिए। हमसे मोलर चालकता और तुल्यांक चालकता पूछा है। आप क्या करिए, जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, अगर कोई डाउट होगा तो बताइएगा। ये एक छोटा सा फॉर्मूला है, दो सौ अंठानवे केल्विन पर जीरो दशमलव दो एम के सी एल विलयन की चाल चालकता इतनी है, तो मोलर चालकता की गणना उसी फॉर्मूले पे रख दिया हम लोगों ने। तो मोलर चालकता को जब फॉर्मूले पे रखा तो इसका आंसर आया क्या, 124 second centimetre square mole inverse. बताइए, ठीक है, फास्ट फास्ट, बहुत टाइम लगा रहे हो बच्चों, जल्दी करो, बहुत जल्दी करो, स्क्रीनशॉट खींच लो अगर डाउट है तो। चलिए हम अपने लास्ट चैप्टर पे चलते हैं जल्दी से। हमारा लास्ट चैप्टर है अति लघु का, रासायनिक बलगतिकी, चैप्टर नंबर 4, रासायनिक बलगतिकी। अगर हम रासायनिक बलगतिकी को देखें तो सबसे पहला क्वेश्चन है, अभिक्रिया का वेग दर क्या होता है, अभिक्रिया की तात्क्षणिक दर को परिभाषित कीजिए। तो वह दर जिस पर समय के साथ साथ अभिकारक पदार्थों का सांद्रण परिवर्तित हो जाता है उसे अभिक्रिया का वेग कहते हैं। यदि सूक्ष्म अंतराल dt में अभिकारक dx मोल उत्पन्न होता है तो फॉर्मूला आपको याद होगा, अभिक्रिया का वेग dx अपॉन dt, याद है अभिक्रिया के वेग को हम लोग किससे दिखाते थे, dx अपॉन dt। हो गया।
आइए, यदि अंतराल dt हो तो क्या हो गया, dc अपॉन dt। किसी निश्चित क्षण पर एक अभिकारक या उत्पाद के सांद्रता की जो परिवर्तन होती है उसी क्षण पर अभिक्रिया की दर या अभिक्रिया के तात्क्षणिक दर कहलाती है। वास्तव में तात्क्षणिक दर लघुत्तम संभव समय अंतराल होता है और यह औसत दर होती है। यदि किसी लघुत्तम समय अंतराल में dt में सांद्रता हो तो क्या हो जाएगा, dx अपॉन dt। एक छोटी सी अभिक्रिया है, देखिए NO2 CO CO2 NO, NO2 CO NO2 मंद और ये तीव्र, तो क्या करें अभिक्रिया की दर। हम जानते हैं कि यदि कोई रासायनिक अभिक्रिया एक से अधिक पदों में होती है तो उन पदों में से मंद अभिक्रिया पद उस रासायनिक अभिक्रिया का वेग निर्धारक पद होता है, क्योंकि यहां पर मंद अभिक्रिया पद में अभिक्रिया के वेग निर्धारण पद से NO2 भाग ले रहे हैं, अतः हो जाएगा क्या, वेग के NO2 का 2 O। प्रथम कोटि की अभिक्रिया, देखिए बेटा प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए फटाक से फार्मूला रख दीजिए, जो फार्मूला आपको याद कराए थे, थोड़ा जल्दी करिए। प्रथम कोटि की अभिक्रिया log R1 by R2 K T2 minus T1, तो आंसर क्या आया इसका, इतना। आइए थोड़ा सा और आगे चलते हैं। अभिक्रिया का वेग स्थिरांक क्या है? यदि किसी रासायनिक अभिक्रिया में किसी क्षण अभिकारक का आणविक सांद्रण C हो और उस समय अभिक्रिया का जो वेग हो वो dx अपॉन dt हो, तो सांद्रण अनुपात dx upon dt is proportional C या dx upon dt equal to Kc, जहां k एक स्थिरांक है जिसे वेग स्थिरांक कहते हैं। वेग स्थिरांक तथा साम्य स्थिरांक में अंतर, तो वेग स्थिरांक अभिकारक पदार्थों की इकाई सांद्रता पर होने वाले अभिक्रिया की गति को कहते हैं, जबकि साम्य स्थिरांक उत्क्रमणीय अभिक्रिया के अग्र अभिक्रिया के वेग स्थिरांक और विपरीत के साम्य स्थिरांक को अनुपात को कहते हैं। तापीय गुणांक क्या है? तापीय गुणांक 10 डिग्री सेंटीग्रेड के अंतर को दो भिन्न तापों में वेग के अनुपात से व्यक्त किया जाता है। अतः वेग स्थिरांक का जो तापीय गुणांक होता है वो T plus ten degree C पर वेग का स्थिरांक, T पर वेग स्थिरांक का मान, जहां प्राप्त मान 2 और 3 के हमेशा क्या होंगे, मध्य होंगे।
निम्न अभिक्रिया की कोटि और वेग स्थिरांक की इकाई, तो H2 plus C L two two S C L. तो अभिक्रिया की कोटि यहाँ पे याद रखिएगा कि शून्य कोटि की होगी और शून्य कोटि की अभिक्रिया का मात्रक क्या, mole litre inverse second inverse. कारण सहित बताएँ कि निम्न अभिक्रिया की कोटि क्या होगी। देखिए, ठीक है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए व्यंजक याद कर लीजिए। आप क्या करिए, जल्दी स्क्रीनशॉट खींच लीजिए, कोई डाउट है तो मुझे मैसेज कर दीजिएगा। प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक इकाई, ठीक हो गया। SO2Cl2 को अपनी प्रारंभिक मात्रा से आधी वियोजित होने में 60 मिनट का समय लगता है, तो वेग स्थिरांक की गणना फटाक से फॉर्मूला रख दीजिए, K इक्वल टू इतना, 60 सेकेंड तो इतना आ गया इतना। गैसी गैसीय अभिक्रिया के वेग को आधा कर दिया जाए जबकि पात्र का आयतन दुगुना कर दिया जाए तो कोटि, बस। बताइए यहाँ तक कोई डाउट्स नहीं होना चाहिए, अगर कोई डाउट है तो मुझे जरूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, thank you so much, bye bye. घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जितनी भी बातें अगर डाउट्स होंगी वो हमसे क्लियर कर लीजिएगा। Bye bye.